Hello everyone, today we are going to talk about Fiedler's contingency model. So let's start the video. इस मॉडल को स्टार्ट करने से पहले हम कंटिजेंसी वर्ड का मतलब समझते हैं। तो देखिए, इससे पहले हमने ट्रेट थियोरीज देखी एंड बिहेवियरल थियोरीज देखी। उन दोनों ही थियोरीज में हमने देखा कि जो रिसर्चर्स का मेन फोकस था that was either only on the trait of a leader, कि एक सक्सेसफुल लीडर में क्या क्या ट्रेट्स होते हैं, या फिर उस लीडर का बिहेवियर कैसा होता है विद their members. जब ये दोनों थियोरीज फेल हो गई फुली एक्सप्लेन करने के लिए कि, कि कैसे एक लीडर जो होता है वो सक्सेसफुल होता है, इफेक्टिव होता है और क्यों दूसरे लीडर अनसक्सेसफुल हो जाते हैं, तो रिसर्चर्स ने क्या किया कि अपने मॉडल्स में situational variables को भी इनकॉर्पोरेट करना स्टार्ट किया। यानी कि उन्होंने देखा कि सिर्फ लीडर के ट्रेट्स के ऊपर या फिर उसके बिहेवियर को आप नहीं कह सकते कि ये लीडर सक्सेसफुल होगा या फिर अनसक्सेसफुल होगा। कौन कब सक्सेसफुल होगा वो डिपेंड करता है कि आप कैसी सिचुएशन में हैं। हो सकता है एक सिचुएशन में ऑटोक्रेटिक इज़ द बेस्ट, हो सकता है दूसरी सिचुएशन में leader democratic is the best, या फिर हाईली स्किल्ड टीम के साथ आप काम कर रहे हैं तो लेजेस फेयर इज़ द बेस्ट। तो कौन सा बेस्ट स्टाइल ऑफ लीडरशिप है that entirely depends upon the situation in which the leader is in. तो contingency theories ये कहती हैं कि कोई बेस्ट स्टाइल नहीं है लीडरशिप का, यह सिर्फ टोटली डिपेंड करता है कि आपकी सिचुएशन कैसी है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे मॉडल्स जो हैं वो contingency theories के अंदर आते हैं, जैसे कि हमारा Fiedler's contingency model, Hersey and Blanchard का सिचुएशनल लीडरशिप मॉडल, फिर ब्लैंकर्ड का situational leadership model, leader member exchange theory, goal path theory. तो काफ़ी सारे मॉडल्स जो है वो हमें contingency theories में करने हैं। आज हम करेंगे फीडलर्स contingency model. इस मॉडल को फ्रेड फीडलर ने दिया था 1960s में एंड इसीलिए इस मॉडल का नाम पड़ा फीडलर्स contingency model. अब ये जो मॉडल है ये हमारा दो वेरिएबल्स पे डिपेंड करता है, यानी कि इन्होंने अपनी सिचुएशन के लिए दो वेरिएबल्स चूज करे। पहला कि लीडरशिप स्टाइल कैसा है एंड दूसरा सिचुएशनल फेवरेबलनेस। अब इस मॉडल को एक्सप्लेन करने के लिए फीडलर ने तीन स्टेप्स बताए हैं। सबसे फर्स्ट स्टेप में उन्होंने बोला कि डिटरमिन योर लीडरशिप स्टाइल, यानी कि सबसे पहले आप ये देखो कि आपका लीडरशिप स्टाइल कैसा है। अगर मैं मैनेजर बनने जा रही हूँ तो मुझे देखना पड़ेगा कि एज अ मैनेजर मैं मेरा ओरिएंटेशन किस तरफ है। क्या मैं एक रिलेशनशिप ओरिएंटेशन लीडर हूँ या फिर मैं टास्क ओरिएंटेड लीडर हूँ। जब मुझे पता चल जाए, सेकेंड स्टेप है कि मुझे देखना है कि मेरी सिचुएशन जो है क्या वो मेरे फेवरेबल है या अनफेवरेबल है। वो कैसे पता चलेगा वो हम अभी आगे आने वाली स्लाइड्स में देखेंगे। जब मुझे सिचुएशन पता चल जाएगी कि वो फेवरेबल है या फिर वो अनफेवरेबल है, थर्ड स्टेप में हमें क्या करना है कि अपनी सिचुएशन को मैच करना है हमारे लीडरशिप स्टाइल से। तो चलिए अब इन सारे स्टेप्स को वन बाय वन समझते हैं। सबसे फर्स्ट है डिटरमिन योर लीडरशिप स्टाइल, यानी कि सबसे पहले आप अपना लीडरशिप स्टाइल जानो कि आप कैसे हो। इसके लिए फीडलर ने क्या बोला कि उन्होंने एक एलपीसी स्केल बनाया, यानी कि लीस्ट प्रेफर्ड को वर्कर स्केल बनाया। इसमें उन्होंने क्या बोला कि देखो आपने क्या करना है, अगर जो भी पर्सन लीडर बनने जा रहा है आप उसे कहो कि आपने एक ऐसे पर्सन के बारे में सोचना है जिसके साथ आप काम करने में बिल्कुल खुश नहीं हो।
हो सकता है आपका कोई क्लासमेट ऐसा हो, आपका कोई फ्रेंड ऐसा हो, हो सकता है आपका कोई को वर्कर या कलीग ऐसा रहा हो जिसके साथ आपको काम करना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। कई बार होता है ना ग्रुप में फ्रेंड्स होते हैं और आपको लगता है यार ये मेरा फ्रेंड है जो बहुत लेजी है, बिल्कुल अच्छा नहीं है, हमेशा कुछ कुछ बोलता रहता है, तो यानी कि अनप्लीजेंट, आपको उसके साथ काम करना पसंद ही नहीं है। तो आप उस पर्सन के बारे में सोचो और आपको उस पर्सन को रेट करना है कि वो आपके अकॉर्डिंग कैसा पर्सन है। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने क्या बोला, यहाँ पे उन्होंने कुछ एडजेक्टिव यूज़ किए हैं कि क्या वो प्लीजेंट है या वो अनप्लीजेंट है, फ्रेंडली है अनफ्रेंडली है, क्या वो रिजेक्ट करता है चीज़ें, मतलब कोई भी चीज़ आप उसे कहो वो मना करता रहेगा, या फिर वो एक्सेप्टिंग है। इस तरीके से उन्होंने काफ़ी सारी लिस्ट दी है जिसमें एडजेक्टिव यूज़ किया और आपने क्या करना है, उसको रेट करना है फ्रॉम वन टू एट। अगर आप उसे वन रेट करते हैं इसका मतलब है कि आपने उसको लोअर रैंक दिया है। वहीं अगर आप उसे एट नंबर देते हैं, मतलब जैसे जैसे आप उसे हायर नंबर देंगे इसका मतलब है कि आप उसे अच्छी मार्किंग दे रहे हैं। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप वो अनप्लीजेंट है तो आपने उसे वन मार्क दिया, टू मार्क दिया, और वहीं अगर वो प्लीजेंट है तो आपने उसको सिक्स सेवन एट ऐसे नंबर देना है। अब इन नंबर्स को हमने कैसे यूज़ करना है, आपका जितने भी आपने उस पर्सन को नंबर दिया आप उन सबको एडअप कर लो। अगर आपने उसको एडअप करने के बाद एक अच्छा खासा बड़ा सा स्कोर आता है तो जब आपका हायर स्कोर होगा इसका मतलब है कि आप एक रिलेशनशिप ओरिएंटेड लीडर हैं। क्यों रिलेशनशिप है? यानी कि एक ऐसे पर्सन जिसके साथ आपको काम करना पसंद ही नहीं है, जो हमेशा कुछ ना कुछ बैक बाइटिंग करता है, अनट्रस्टी पर्सन है, इनसिंसियर है, रेगुलर काम नहीं करता, हर चीज़ को लेकर रिजेक्ट करता है, बहुत बेकार पर्सन है, लेकिन फिर भी आप उसे अच्छी मार्किंग दे रहे हो। यानी कि आप कैसे पर्सन हो, आप एक रिलेशनशिप ओरिएंटेड हो। आपका ओरिएंटेशन किस तरफ है कि मुझे उसके साथ रिलेशन अच्छा बनाना है, एंड इसीलिए आप हमेशा कॉन्फ्लिक्ट्स को अवॉइड करने में बिलीव करते हो और आप उसके साथ पर्सनल कनेक्शंस बनाने में ज़्यादा विश्वास करते हो। वहीं अगर आपने उस पर्सन को लो स्कोर दिया, आपने उस पर्सन को दिया one two three one two three one two three, यानी कि आप उसको एक लोअर स्कोर देते जा रहे हो। आपने कहा नहीं यार ये पर्सन तो इतना अच्छा है ही नहीं, मुझे इसके साथ काम करना पसंद ही नहीं है, one two one two one two, तो हमारा जो स्कोर होगा बहुत लो स्कोर आएगा। तो यानी कि हमारा जो फोकस है वो किस चीज़ पे है, रिलेशनशिप मेंटेन करने पे नहीं, लेकिन टास्क कंप्लीट करने पे, क्योंकि मुझे पता है वो पर्सन काम पे देर से आएगा, इनडिसिप्लिन होगा, टार्डी होगा, लेजी होगा, यानी कि वो काम पे उसका फोकस नहीं है। तो मैं उस पर्सन को कैसे स्कोर दूंगी, लो स्कोर दूंगी। तो मैं कह रहा मेरा ओरिएंटेशन किस तरफ है, टास्क की तरफ है कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा क्या चाहिए कि वो काम टाइम पर करे। तो उन्होंने ये स्केल को यूज़ किया कि आप अपना लीडरशिप स्टाइल जानो कि क्या आप एक रिलेशनशिप ओरिएंटेड हो या फिर आप एक टास्क ओरिएंटेड लीडर हो। सेकेंड स्टेप में वो बोलते हैं कि जब आपको ये पता चल जाए कि आपका लीडरशिप स्टाइल कैसा है, रिलेशनशिप या फिर टास्क ओरिएंटेड, सेकेंड स्टेप में आप देखो कि आप सिचुएशन जो है वो फेवरेबल है कि नहीं है।
अब देखिए यहाँ पे इन्होंने तीन वेरिएबल्स यूज़ करे। सबसे पहला बोला लीडर मेंबर रिलेशन, यानी कि लीडर का मेंबर के साथ रिलेशन कैसा है। क्या मेंबर जो है वो अपने लीडर को ट्रस्ट करते हैं, उसमें कॉन्फिडेंस दिखाते हैं, क्या वो आपको बिलीव करते हैं। मान लीजिए कि आप एक न्यू जॉब पोजीशन पे जाते हैं जहाँ पे सारे लोग नए नए हैं, तो क्या वो आपको ट्रस्ट करेंगे? नहीं करेंगे। क्या वो उनमें आप में कॉन्फिडेंस दिखाएंगे? नहीं दिखाएंगे, क्योंकि अभी तक आपका रिलेशन बिल्ड नहीं हुआ, अभी तो आप न्यू हो उस जॉब पोजीशन पे। तो वहाँ पे जो लीडर मेंबर रिलेशनशिप होगा वो बहुत ज़्यादा वीक होगा। सेकेंड होता है टास्क स्ट्रक्चर। जो टास्क हम देंगे हमारे मेंबर्स को, क्या वो स्ट्रक्चर्ड है, यानी कि क्या सबको पता है कि उन्हें क्या-क्या जॉब पे करना है, या फिर वो अनस्ट्रक्चर्ड है, उन्हें समझ ही नहीं है कि टास्क में करना क्या है, वहाँ पे उन्हें इंस्ट्रक्शंस की ज़रूरत है, डायरेक्शन की ज़रूरत है फ्रॉम द लीडर। तो टास्क का स्ट्रक्चर कैसा है, क्या सबको अपनी टीम को पता है कि उन्हें कैसे कैसे काम करना है, कैसे कैसे उसको जॉब को परफॉर्म करना है। थर्ड फैक्टर उन्होंने लिया लीडर्स की पोजीशन पावर, यानी कि जो लीडर है उस पर पोजिशनल पावर कितना है। अब एक मान लीजिए कि एक टीचर है जिसके हाथ में आपके 25 मार्क्स हैं, तो आप डेफिनेटली आप उस टीचर को खुश रखने का ट्राई करोगे, क्लास में ज़्यादा बदतमीज़ी नहीं करेंगे, हर चीज़ सुनेंगे जो भी मैम बोल रही है। लेकिन वहीं अगर उस टीचर के हाथ में आपके वो 25 मार्क्स भी नहीं है, आपको पता है कि आपके पूरे मार्क्स जो है वो आपको आपके, अ, पेपर में परफॉर्मेंस से ही मिलने वाले हैं, तो कहीं ना कहीं हम उस टीचर की बात को इतना नहीं सुनते हैं, उनको इतना ज़्यादा, अ, इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं, वो जो भी पढ़ा रही होती है हम सोचा इग्नोर कर देते हैं। तो यानी कि वहाँ पे देखा जाता है कि क्या जो आपका लीडर है उसके हाथ में आपकी पावर है कि नहीं है। तो अगर लीडर, लीडर जो है उसके पास पावर है आपको रिवॉर्ड देने का, आपको पनिशमेंट देने का, अगर आप अच्छा काम करोगे तो आपको रिवॉर्ड मिलेगा, हो सकता है आपकी सैलरी इंक्रीज हो जाए, आपको बोनस मिले, इंसेंटिव मिले। वहीं अगर उसके पास पावर नहीं है तो वो क्या करेगा, आप अच्छा परफॉर्म करो खराब परफॉर्म करो, वो उसके पास कोई पावर ही नहीं है कि वो आपको जॉब से सस्पेंड कर सके, आपको जॉब से फायर कर सके। तो ये होता है लीडर्स पोजीशन पावर। तो अगर आपके पास पोजीशन है तो आपकी स्ट्रॉन्ग सिचुएशन है, और अगर आपके पास ऐसी कोई पावर नहीं है उसको रिवॉर्ड या पनिशमेंट देने की, तो वो आपकी वीक पोजीशन है। अब समझते हैं इस ग्राफ को। तो देखिए यहाँ पे इन्होंने जो रेड लाइन है इसको डिनोट किया है for the task oriented leader, यानी कि जो रेड लाइन है यहाँ पे task oriented leadership is better, और ये जो ब्लू लाइन है वो इंडिकेट करती है कि यहाँ पे आपकी रिलेशनशिप ओरिएंटेड जो लीडरशिप स्टाइल है दैट इज बेटर। अब जो नीचे है यहाँ पे इन्होंने सिचुएशन लिया है कि सिचुएशन कौन कौन सी है, लीडरशिप मेंबर, टास्क स्ट्रक्चर और लीडर्स पोजीशन। वहीं जो कॉलम का हेडिंग है दैट इज फेवरेबल है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी सिचुएशन में आप हो, या फिर आप मॉडरेट सिचुएशन में हो, यानी कि सिचुएशन आपके लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल भी नहीं है और अनफेवरेबल भी नहीं है। और लास्ट वाला है अनफेवरेबल, यानी कि सिचुएशन बिल्कुल ऑपोजिट ही है, आपके हाथ में कोई भी किसी भी तरीके का कंट्रोल है ही नहीं एज अ लीडर, तो वो बिल्कुल अनफेवरेबल सिचुएशन है। अब ये तो हो गई ग्राफ की बात। अब इस मॉडल को यूज़ कैसे करना है।
फीडलर के अकॉर्डिंग उन्होंने बोला कि अगर आप बहुत ज़्यादा हाईली फेवरेबल सिचुएशन में हो, यानी कि कॉलम नंबर वन एंड टू, या फिर हाईली अनफेवरेबल सिचुएशन में हो, यानी कि कॉलम नंबर हमारा सेवन और एट, तो इन दो चारों कॉलम्स में आपने क्या करना है कि आपने टास्क ओरिएंटेड बिहेवियर अडॉप्ट करना है। क्यों? अगर आप हाईली फेवरेबल में हो, यानी कि सब कुछ आपके अकॉर्डिंग है, आपके मेंबर आप पे ट्रस्ट करते हैं, आप पे कॉन्फिडेंस दिखाते हैं, वहीं आपका जो पोजीशन है वो भी ऐसी है कि आपके पास रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट देने की भी पावर है, और जो टास्क है वो भी बिल्कुल स्ट्रक्चर्ड है, सबको पता है उन्हें क्या क्या काम करना है, कैसे करना है। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है कि टास्क ओरिएंटेड लीडरशिप दिखाओ, आपको रिलेशनशिप मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। जो चीज़ आपके पास पहले से ही है उसमें आप और ज़्यादा डाल के क्या करोगे? जब आपके एम्प्लॉयज़ आप पे ट्रस्ट करते हैं तो आप उनसे और रिलेशनशिप क्यों बिल्ड करोगे? तो यहाँ पे आपका जो मेन फोकस होना चाहिए that is on completion of the task on time. आप वहाँ पे टास्क पे ज़्यादा फोकस करो, आप लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करने में लगे हुए हो, उनको एक्सप्लेन करने में लगे हुए हो, सबका कॉन्फिडेंस गेन करने में लगे हो, ये सब आपको करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी सिचुएशन आपके फेवर में है। अब आता है हाईली अनफेवरेबल। अब इन्होंने बोला अगर सिचुएशन हाईली अनफेवरेबल है, यानी कि ना तो आपके एम्प्लॉयज़ आप पे जो है, मेंबर जो है वो आप पे ट्रस्ट करते हैं, बिल्कुल आप न्यू जा, जाके ज्वाइन किया आपने ऑर्गेनाइजेशन, लोग आपको जानते ही नहीं है, आपके ऊपर ट्रस्ट ही नहीं करते। सेकंड, आपके पास पोजीशन भी नहीं है कि आप उनको रिवॉर्ड दे सको या पनिशमेंट दे सको। थर्ड, आपका जो टास्क है, जो एम्प्लॉयज़ को टास्क करना है वो भी अनस्ट्रक्चर्ड है, किसी को कोई क्लैरिटी नहीं है कि उन्हें एक्चुअल में जॉब पे करना क्या है, उन्हें कैसे कैसे परफॉर्म करना है, तो उनको कुछ समझ भी नहीं आ रहा। तो यहाँ पर भी आपका जो बेस्ट स्टाइल है लीडरशिप का, दैट इज टास्क ओरिएंटेड. अब यहाँ पे क्यों बेस्ट है? क्योंकि देखो, अगर आपके मेंबर आप पे ट्रस्ट करते ही नहीं है तो वो अगर आप जितना मर्जी उनके साथ कर लो तो वो ट्रस्ट वैसे भी नहीं करेंगे। तो आप क्या करो, यहाँ पे पहले उनके टास्क ओरिएंटेड लीडरशिप दिखाकर आप उनसे काम करवाओ। जब उन्हें दिखेगा कि हमने काम किया, हमें आउटपुट मिल रहा है, जब वो आपके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करके उस काम को कंप्लीट करेंगे और उन्हें रिजल्ट दिखेगा, तब वो ऑटोमेटिकली आप पे ट्रस्ट करना स्टार्ट कर देंगे। तो इसीलिए उन्होंने बोला कि अगर सिचुएशन ऑलरेडी आपके कंट्रोल में है, फेवरेबल है, या फिर सिचुएशन आपके कंट्रोल में नहीं है, हाईली अनफेवरेबल है, इन दोनों ही कंडीशंस में आप टास्क पे फोकस करो, क्योंकि अगर फेवरेबल है तो ही आपके लिए टास्क बेटर है, अनफेवरेबल है तो पहले आप उनका आउटपुट दिखाओ कि देखो तुमने अच्छा काम किया, मैंने इंस्ट्रक्शंस दिया, सब कुछ अच्छे से चला, और जब वो रिजल्ट खुद देखेंगे तो खुद ही उनका जो ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस है वो आप में बिल्डअप हो जाएगा। अब आता है हमारा मॉडरेट सिचुएशन। अब मॉडरेट सिचुएशन में उन्होंने बोला कि आपको रिलेशनशिप ओरिएंटेशन में जाना चाहिए, यानी कि मॉडरेट मतलब एवरेज एवरेज सिचुएशन है, ना तो आपके मेंबर्स का फुली कॉन्फिडेंस आप में है तो वो थोड़ा बहुत आप पे ट्रस्ट करते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं करते कि आप जो कहोगे वो कर लेंगे। सेकंड, टास्क जो है वो थोड़ा समवट अनस्ट्रक्चर्ड टास्क है, उनको थोड़ी सी क्लैरिटी नहीं है, थोड़ा बहुत उन्हें आता है, थोड़ा बिल्कुल एग्जैक्ट उन्हें नहीं पता क्या करना है।
थर्ड, जो आपके पास पोजीशन है उनको रिवॉर्ड देने की, पनिशमेंट देने की, वो भी मॉडरेट है। बहुत ज़्यादा नहीं है कि आपको पास फुली पावर है कि हाँ भाई रिवॉर्ड तो मैं ही देने वाला हूँ, मेरे हाथ में रिवॉर्ड है, मैं ही पनिशमेंट देने वाला हूँ, मेरे ही हाथ में है। और ऐसा भी नहीं है कि आपके हाथ में बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप जाके उनके कंप्लेन कर दो कि इसने काम पूरा नहीं किया तो उनके अगेंस्ट एक्शंस भी हो सकता है, यानी कि समवट आपके हाथ में सिचुएशन है तो आप मॉडरेटली फेवरेबल सिचुएशन में हो। तो यहाँ पे आप क्या करो, सबसे पहले आप रिलेशनशिप बिल्ड करो अपने मेंबर्स के साथ। आप उनकी प्रॉब्लम को सुनो, जो उनकी नीड्स है आप उनको सुनो कि उनकी नीड्स क्या क्या है, मेरे एम्प्लॉयज़ को क्या क्या चाहिए। अगर उनका कोई कन्फ्लिक्ट अराइज हो रहा है जो वर्क प्लेस पे तो आप उस कन्फ्लिक्ट को रिसॉल्व करने का ट्राई करो। अगर किसी की कोई पर्सनल प्रॉब्लम है तो आप उनको सुनो और उनको काउंसलिंग दो। तो यानी कि आप पहले रिलेशनशिप बिल्ड करो अपने एम्प्लॉयज़ के साथ, और जब आपके एम्प्लॉयज़, आपके मेंबर आपके ऊपर ट्रस्ट करना स्टार्ट कर देंगे, कॉन्फिडेंस एक बिल्डअप हो जाएगा, तो वहाँ पे एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाता है कि सब लोग आपकी बात सुनने के लिए रेडी हो जाएंगे। तो भले ही टास्क अनस्ट्रक्चर्ड है, भले ही आपके पास पोजीशन ना हो, लेकिन जब आप उनका कॉन्फिडेंस गेन कर लेंगे, उनका ट्रस्ट गेन कर लेंगे, तो वहाँ पे जब एक हार्मनी बिल्ड हो जाएगी, सब लोग आपस में मिलकर काम करना स्टार्ट कर देंगे और ऑटोमेटिकली आपका जो गोल है, आपकी टीम का जो गोल है, वो ऑटोमेटिकली अचीव हो जाएगा। तो अब इस मॉडल के क्रिटिसिज्म की बात कर लेते हैं। तो देखिए, फीडलर्स ने ये बोला कि जो लीडरशिप स्टाइल है किसी भी इंडिविजुअल का वो फिक्स्ड होता है, यानी कि अगर मैं एक रिलेशनशिप ओरिएंटेड लीडर हूँ तो मैं रिलेशनशिप ही रहूँगी। अगर आप मुझे कह दो कि मैम आज आपने टास्क ओरिएंटेड होना है तो मैं ऐसे शिफ्ट नहीं हो सकती, मैं इतनी जल्दी चेंज नहीं कर सकती अपने आप को। सिमिलरली अगर मैं टास्क पे ज़्यादा फोकस रखती हूँ तो मैं रिलेशनशिप बिल्ड नहीं कर सकती, मुझे मेरा काम टाइम पर चाहिए, तो मेरा जो मेन फोकस है that is on the task. तो फीडलर ने ये बोला कि जो लोग होते हैं उनका लीडरशिप स्टाइल फिक्स्ड रहता है ओवर ऑफ टाइम। तो अगर आपको सिचुएशन है जिसमें आपको टास्क ओरिएंटेड चाहिए तो आप एक रिलेशनशिप ओरिएंटेड लीडर को अपॉइंट नहीं कर सकते, क्योंकि वो वहाँ पे सूट ही नहीं होगा, वो वहाँ पे फिट नहीं होगा। तो अगर सिचुएशन रिलेशनशिप ओरिएंटेड मांगती है और आपके पास टास्क ओरिएंटेड लीडर है तो आपको या तो लीडर को चेंज करो, आप किसी और को अपॉइंट करो, या फिर आप सिचुएशन को चेंज करो। अब सिचुएशन को कैसे चेंज करोगे? या तो जो टास्क है आप उसे स्ट्रक्चर कर दो, सबको एक्सप्लेन कर दो कि ये ये जॉब पे इस पे टास्क होना है, या फिर आप जो लीडर है उसको ज़्यादा से ज़्यादा पावर दे दो कि ठीक है आज से रिवॉर्ड जो है वो तुम्हें ही देने हैं, पनिशमेंट भी तुम्हारे हाथ में है। और अगर आपको लीडर चूज़ करना है तो आप उसके फ्रेंड सर्कल में से चूज़ कर सकते हो कि भाई पांच लोगों का ग्रुप है, पांच में से एक को लीडर बना दो तो डेफिनेटली उस पर्सन के पास ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस होगा। तो यानी कि इन्होंने ये बोला कि लीडरशिप स्टाइल जो है वो फिक्स्ड होता है और वो चेंज नहीं हो सकता। सेकेंड क्रिटिसिज्म इस मॉडल का ये था कि इन्होंने बोला कि आप लीस्ट एलपीसी जो हमारा स्केल है आप उसे यूज़ करके डिफाइन कर सकते हो कि मैं टास्क ओरिएंटेड हूँ या लीडर रिलेशनशिप ओरिएंटेड हूँ। लेकिन लोगों की टेंडेंसी क्या होती है कि कई बार हम लोग ज़्यादा नेगेटिव या ज़्यादा पॉजिटिव रैंक करने के बजाय हम लोग लोगों को एवरेज मार्किंग देते हैं। तो रादर देन कि मैं किसी को वन और टू स्केल पे रैंक करूँ या फिर सेवन और एट करूँ, हम क्या करते हैं four five four five five six five six, तो हम एक एवरेज मार्किंग दे देते हैं। और एवरेज मार्क्स देने की वजह से हमें ये भी नहीं पता चलता कि एज अ लीडर मैं लीडरशिप टास्क ओरिएंटेड हूँ या फिर रिलेशनशिप ओरिएंटेड हूँ। तो ये इस मॉडल का सेकंड लिमिटेशन है कि अगर आप मिडल में आप लोगों को रैंक कर रहे हैं तो हमारा लीडरशिप स्टाइल कैसा है वो हमें नहीं पता चलेगा। So this was all about the Fiedler's contingency model. I hope आपको समझ आया होगा।